Hi friends, welcome back to my channel. आज हम kurti cutting बताएंगे, जिसमें मैं मेजरमेंट लेकर kurti cutting बताऊंगी आपको। जो बहुत से हमारे बहनें हैं वो कंफ्यूज रहती हैं कि कैसे मेजरमेंट लेके kurti कट करें, तो हम परफेक्ट kurti बनाने के लिए उसका मेजरमेंट लेके कटिंग करेंगे। तो देखिए, मैंने ये फ्रंट का जो हमारा हिस्सा है वो मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। बिल्कुल जो हमारा एम्ब्रॉयडरी जो डिज़ाइन है बराबर बीच में हमें सेंटर में फोल्ड कर दिया है उसे, ठीक है। और अब हम सबसे पहले इसे प्रेस कर लेंगे, जिसकी वजह से ये अच्छा परफेक्ट हमारा बैठ जाएगा। तो मैंने ये प्रेस कर लिया है और सबसे पहले हम शोल्डर देखेंगे, ठीक है। तो शोल्डर हम बिल्कुल स्ट्रेट इस तरीके से शर्ट रखेंगे और शोल्डर हमारे देखेंगे तो ये है थर्टीन, थर्टीन हमारे शोल्डर है। तो बिल्कुल यही ये जो शोल्डर है वो थोड़ा सा बड़े हैं, तो मैं इससे थोड़ा छोटा रखूँगी। तो मैं तेरह इंच के ही रखूँगी, जिसमें हमारी सिलाई भी बाजू से जो हमारी मार्जिन है वो भी आ जाएगी। तो मैं साढ़े छः इंच का शोल्डर रखूँगी, जो हमारा थर्टीन इंच का हो जाएगा सिविल के बाद में, ठीक है। तो हम साढ़े छः इंच का शोल्डर रखेंगे। आपके हिसाब से आपका जितना भी शर्ट का जो शोल्डर है हमारे kurti का, वो हिसाब से आप रख सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने पहले ये मैंने कोर निकाल लेनी है, क्योंकि इसकी वजह से थोड़ी खिंचावट आ जाती है हमारी कटिंग में, इसलिए मैं पहले ये निकाल लूँगी, इधर से कट कर लूँगी इसे कोर को, ताकि हम बहुत ही आसानी से कट कर सकें, ठीक है। तो ये देखिए, मैं यहाँ से शोल्डर लूँगी पहले, और जो हमारी लेंथ है वो पूरी फुल लेंथ है, तो आप अपने हिसाब से जितनी भी लेंथ है वो हिसाब से आप लेंथ रख सकते हैं। तो मैंने पहले लेंथ पूरी रख ली है, ठीक है। तो ये देखिए, यहाँ से मैंने साढ़े छः इंच लिया है, यहाँ से हाफ इंच मैं बढ़कर रखूँगी, सेवन इंच हो जाएगा। यहाँ से मैं एक लाइन लगा दूँगी, ठीक है। और यहाँ से भी मैं यहाँ से ड्रॉ कर दूँगी इससे स्ट्रेट लाइन। तो यहाँ से हमारा जितना अब हम चेस्ट देखेंगे इसका, ये देखिए ये चेस्ट हमारा है ट्वेंटी, ये देखिए हमारा ट्वेंटी एंड हाफ से भी बिल्कुल बहुत कम है ये थोड़ा सा। तो हम बराबर ये हिसाब से ट्वेंटी एंड हाफ से हम फोल्ड कर लेंगे टेप को। कितना आ रहा है हमारा, ये देखिए हमारा आ रहा है सवा दस सवा दस इंच पर हम निशान लगा लेंगे। ये हमारी सिर्फ फिटिंग हो रही है, फिटिंग का हम साइज़ ले रहे हैं, मार्जिन का हम जितना भी चाहे छोड़ सकते हैं। और यहाँ से हम शर्ट की गोलाई देखेंगे, वहाँ पर ही हमारा जो वेस्ट है आएगा, वहाँ से ही हम उसको नाप लेंगे, ठीक है। तो ये नाइनटीन है, फिर इसे हम फोल्ड कर लेंगे टेप को, जो हमारा जितना भी आ रहा है फिर हम उस तरीके से वहाँ से रख लेंगे, यहाँ मार्क कर देंगे हम। ये हमारा वेस्ट है, ठीक है। तो हमारा कितना आ रहा था यहाँ पर दस इंच, ठीक है। तो हम इसे यहाँ से इसे मिला लेंगे। अब हम जो हमारे चाक होते हैं हिप के, तो हम ये देख लेंगे, तो हमारा है साढ़े तेईस इंच, तो इससे भी हम हाफ फोल्ड कर लेंगे। बहुत ही इजी इसे हम इजीली कर सकते हैं। पौने बारह हमारा आ रहा है और ये हम पहले ये देखेंगे कि हमारा चाक कहाँ तक है, तो इसका चाक है थर्टीन पर, ठीक है। वैसे तो फोर्टीन रहता है परफेक्ट, मगर इसका थर्टीन है, तो मैं वन इंच इसे पढ़कर रखूँगी ताकि ऊपर नीचे से सिविलॉन्स में हमारा बराबर आ जाए। तो मैंने ये चाक जहाँ से हमारे हैं वहाँ पर मैंने मार्क किया है और ये देखिए मैंने यहाँ पे पौने बारह पर निशान लगा दिया है। इस तरीके से मैं सब फिटिंग की जो है वो लाइन लगा दूँगी, ठीक है। अब मैं आपको शोल्डर बताती हूँ, जो कि हमेशा बताती हूँ कि शोल्डर कैसे कट करने हैं। तो शोल्डर का जो हमारा सात इंच का मैंने जो लाइन लगाई ड्रॉ की है, वहाँ से पहले हम कोने से डेढ़ इंच का निशान लगा देंगे हमारा बैक साइड का, और यहाँ से साढ़े तीन इंच का हाफ, सात का हमारा साढ़े तीन आएगा, वहाँ से मैं ये ड्रॉ कर दूँगी इसे गोलाई में, और यहाँ से एक इंच हम ले लेंगे और यहाँ से बिल्कुल स्लाइट लाइन लगा देंगे। और इसके बिल्कुल बीच से जो लाइन हमारी जाएंगी, ये देखिए इधर से मैं लगाती हूँ तो आसान हो जाता है मुझे, तो आपकी मर्ज़ी, आप चाहे ऊपर से लगाए या नीचे से, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये फ्रंट का जो हमारा आर्म होल है वो बन गया है। आप ये स्केल भी यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल आसानी से मिल जाती है ये, ठीक है। तो ये भी यूज़ कर सकते हैं आप और आसानी से हो जाएगा। तो अब हम देखते हैं कि हमारा चाक का जो फ्रंट का दामन है वो कितना है, ठीक है। तो ये है देखिए तकरीबन तकरीबन ट्वेंटी फाइव इंच के करीब है ये, ठीक है। तो हम उस हिसाब से इसे डबल फोल्ड कर लेंगे हम टेप को, तो हमारा आ जाएगा ट्वेल्व आएगा, सवा बारह आएगा सॉरी। तो हम क्या करेंगे, एक इंच बढ़कर ले लेंगे। तो मेरे को ये दामन बड़ा है तो मैं इसे थोड़ा सा छोटा रख दूँगी, तो ट्वेल्व आएगा तो मैं यहाँ से थर्टीन ले लूँगी, ठीक है। थर्टीन पे मैंने निशान लगा दिया है और एक निशान मैंने सिविलोन्स के लिए लगाया है, ठीक है। अब हम यहाँ से जो फिटिंग की जो हमने लाइन डाली है फिटिंग की, और उसके बाद उसे आपका जितना चाहे मार्जिन माया जो है रख सकते हैं आप। तो मैं यहाँ से दो इंच पर माया रख रही हूँ और यहाँ चाक में मैंने डेढ़ इंच रखा है ताकि ज़्यादा चकली पट्टी हम मोड़े तो अच्छी खूबसूरत नहीं लगेगी, इसलिए मैंने यहाँ से डेढ़ इंच ही छोड़ा है, ऊपर से मैंने दो इंच छोड़ा है, ठीक है। तो मैं ये कटिंग कर देती हूँ और यहाँ से मैंने शोल्डर की कटिंग हाफ इंच पर स्लाइड कटिंग भी करनी है, ठीक है। तो पहले मैं फ्रंट का सॉरी बैक का कट कर दूँगी, मतलब बैक का जो आर्म होल्स है वो हिसाब से मैं पहले कट कर लूँगी। आप चाहे तो दो भी back side and front side का दो भी इसी तरीके से फोल्डिंग करके दो एक साथ कट कर सकते हैं, लेकिन आपको बताने के लिए मैंने ये अलग-अलग कट कर रही हूँ। अब मैं ये बैक की जो कटिंग आर्म होल्स की थी, अब मैं यहाँ पर बैक साइड का जो हमारा हिस्सा है वो निकाल लूँगी। मैं ये भी फोल्ड करके रख लिया है, वो जो साइड में हमारा कपड़ा है वो हमारे स्लीव्स के लिए यूज़ हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें शोल्डर अब कट करने हैं, ठीक है। तो परफेक्ट हमारा कटिंग हो जाएगी। और ये बैक साइड की कटिंग हम कर रहे हैं, ये आर्म होल्स हम इस तरीके से कट कर लेंगे पूरा। ये देखिए नीचे का जो हमारा हिस्सा है, ये तो मेरा फ्रंट का जो दामन है उसको मुझे सिलाई लगानी नहीं है क्योंकि यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी का काम है इस पर, तो इसे ज़रूरत नहीं है। और नीचे से जो हमारा बैक साइड है वो मैं रखूँगी, तो इसे मैं डेढ़ इंच पर ज़्यादा लूँगी क्योंकि पीछे का जो हमारा बैक साइड का जो दामन है वो फोल्ड होगा तो नीचे पट्टी आएंगी, तो इसलिए मैं डेढ़ इंच पर ये ज़्यादा ले रही हूँ। आगे से आगे हमें पट्टी नहीं फोल्ड करनी है, इसलिए मैं इस तरीके से कट कर लूँगी। तो ये हमारा कटिंग और फ्रंट एंड बैक हो गई है। अब मैं आगे के जो हमारे फ्रंट के आर्म होल्स है तो वहाँ पर जो फिटिंग का जो पहले हमारा हिस्सा है तो अभी हमें उठाना नहीं है, ये पहले हमें कट्स लगा लेने हैं ताकि हम स्टिच जहाँ से करेंगे वहाँ के हम निशान लगा लेते हैं, ठीक है। ये देखिए तीनों भी मैंने कट्स लगा लिए हैं, हिप वेस्ट एंड चेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैं पलटा कर निशान लगा लूँगी ताकि हमारा जो सिलाई का जो फिटिंग का जो आना है वो इस तरीके से हम सी सके आराम से, ठीक है। तो अब हम नीचे का बैक साइड का हटा देंगे पार्ट। अब ये पार्ट को हम इसके आर्म होल्स फ्रंट के कट कर लूँगी, ठीक है। बिल्कुल इजी है। ये देखिए हमारा आर्म होल्स कट गए हैं। अब ये जो नेक के हिसाब से जो दिया है अब हम स्लीव्स कट कर लेंगे। स्लीव्स के लिए ये देखिए मेरे पास कपड़ा कम है तो मुझे जॉइंट्स लगानी है, तो हम जॉइंट लगा लेंगे जैसा भी है। हम जहाँ जितने में आर्म होल्स है वहाँ से लेंगे। और यहाँ से मैंने थ्री इंच पर एक निशान लगाया है, जो अभी हमारा फिटिंग का है वो हिसाब से आप, मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था स्लीव्स कटिंग, तो इस तरीके से हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। अब हम पट्टी कट कर लेंगे। मैं इसे बुकरम नहीं लगा रही हूँ नेक में क्योंकि इस पर एम्ब्रॉयडरी भी है, आपकी मर्ज़ी है, जैसा भी आप चाहे लगा सकते हैं। मैं पट्टी कट कर रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने कपड़ा लिया है, बराबर स्टिच के जैसा ही हम इसे करेंगे, रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से रख के वैसे ही मैं कट कर दूँगी। और मेजरमेंट के हिसाब से जितना हमारा नेक है, नेक की जो चौड़ाई है वो हिसाब से हम रखेंगे इसे, ठीक है। तो तीन इंच पर हमारा नेक है ये, तो हमें नेक इस तरीके से रखना है शर्ट को हमारे, और इसकी जो चौड़ाई है वो वो इजीली हम इस तरीके से देख ले सकते हैं। ये देखिए सेवन है इसका, तो हम थ्री अगर हम रखेंगे तो हमारा सिलकर बराबर हमने स्टिफ रखनी है तो हम सवा तीन इंच पर रखेंगे, और अगर हमें स्टिफ नहीं रखनी है, पट्टी रखनी है तो मैं तीन इंच पर ही रखूँगी। तो इस तरीके से नीचे ऊपर हम बराबर से इसे फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ से तीन इंच पर। और इसकी जो लेंथ है नेक की वो भी हम देखेंगे सेवन इंच है।
तो हमें जो है लेंथ इसकी सेवन इंच रखनी है, तो यहाँ से भी मैं सेवन इंच पर निशान लगा दूँगी। हम सेवन एंड हाफ लेंगे ताकि हमारा ऊपर से जो सिलाई में चले जाएगा हाफ इंच तो वो बराबर सेवन हो जाएगा। ठीक है, तो हमें इस तरीके जैसा हमारा देखिए शेप है डिज़ाइन का, जो एम्ब्रॉयडरी का, वो शेप के हिसाब से ही मैं कट कर लूँगी। बिल्कुल आसान आसान है। पट्टी स्टिच के बाद में हमें पलटा लेनी है। ये देखिए इस तरीके से मैं कर लूँगी। तो आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो आपको जल्द से जल्द पहुँच जाए।